Hello everyone and once again welcome to WsCube Tech, myself Umar Tazkeer. Guys, इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि किस तरीके से हम Google My Business के डैशबोर्ड से ही हम लोग ऐड क्रिएट कर सकते हैं। सो गाइस, यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर आपको क्रिएट ऐड का एक ऑप्शन दिख रहा है। आप चाहो तो यहाँ से कर सकते हो, आप चाहो तो यहाँ से सेपरेट हमें एक टैब दिखता है लेफ्ट साइड में, यहाँ पर भी हमें एड्स दिख रहे हैं, ठीक है। क्रिएट एन ऐड हम यहाँ से भी क्रिएट कर सकते हैं। तो अगर आपके पास वेबसाइट नहीं है, आपके पास केवल Google My Business की लिस्टिंग है और आप बहुत सारी कॉल्स जो है उनको रिसीव करना चाहते हैं, बहुत ही अच्छा ऑप्शन है जिसके थ्रू आप यहाँ पर एड्स रन कर सकते हो। मैं आपको सिंपली बता देता हूँ प्रैक्टिकली किस तरीके से हम लोग इस चीज़ को करेंगे। तो हमें पहुंचना है सीधे क्रिएट एन ऐड के ऊपर और ये हमारा जो गूगल एड्स ही ओपन करेगा, क्योंकि जो हम एड्स रन करते हैं गूगल के ऊपर वो गूगल एड्स के थ्रू ही होते हैं। बट यहाँ पर जो हमारे पास ऑप्शन ओपन होगा वो स्मार्ट कैंपेन को क्रिएट करने का ऑप्शन होगा, राइट। तो मतलब हम स्मार्ट कैंपेन्स को यहाँ पर यूज़ करके अपने कैंपेन्स को क्रिएट कर सकते हैं। ये स्मार्ट कैंपेन वाले फीचर को, ऑप्शन को यूज़ करके हम अपने कैंपेन्स क्रिएट कर सकते हैं through this Google my business dashboard. यहाँ पर आप देख सकते हो स्मार्ट कैंपेन में हमारे पास तीन ऑप्शन है। फॉर नाउ हम लोग गेट मोर कॉल्स कर लेते हैं। हमारे पास अदर ऑप्शंस भी हैं जैसे गेट मोर वेबसाइट सेल्स और sign ups and then get more visits to your physical location. तो फॉर नाउ हम लोग यहाँ पर गाइस क्या करते हैं, गेट मोर कॉल्स के ऊपर मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ और इसको कर देता हूँ मैं यहाँ से नेक्स्ट। इसके बाद हमसे बड़े सारे ऑप्शंस पूछेगा, उन सभी ऑप्शंस को हमको सेट करते जाना है और यहाँ पर हमारा कैंपेन क्रिएट हो जाएगा। Tell us where your people go after they click on your ad. वो क्लिक जब करेंगे तो वो कहाँ पर जाएंगे, तो यहाँ जो डेस्टिनेशन है वो हम लोग ले लेते हैं अपनी बिजनेस प्रोफाइल, राइट। तो ये उस केस में हम ले रहे हैं when we actually do not have any website. So will build one for you with a photo, description and other info from your Google my business. तो Google My Business के थ्रू जो है हम लोग जो भी इंफॉर्मेशन Google My Business के थ्रू हम प्रोवाइड करते हैं वो इंफॉर्मेशन बेसिकली यूज होगी और उस इंफॉर्मेशन के बेसिस पे आ, हमारा जो एड पे क्लिक होगा और उसके बाद जो इंफॉर्मेशन आएगी उस तरीके से आएगी, राइट। तो यहाँ पर हमारी Google My Business की प्रोफाइल का हम प्रीव्यू भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो आपको प्रीव्यू एक बार के लिए दिखाई देगा, ये हमें डेस्कटॉप वाला प्रीव्यू दिखाई दे रहा है, ठीक है। इस तरीके से आप देख सकते हो। हम लोग अभी आगे आके भी देख लेंगे कि हमें मोबाइल पे किस तरीके से दिखेगा, उसका भी हमें ऑप्शन दिख जाता है। तो कहने का मतलब ये है कि अगर हम ट्रैफिक अपनी Google my business customized Google my business की प्रोफाइल पर ले जाना चाहते हैं तो हम उसको यहाँ से Google My Business प्रोफाइल जो है या योर बिजनेस प्रोफाइल जो है ऑप्टिमाइज्ड फॉर योर एड्स, इसको सेलेक्ट कर सकते हैं। चाहे तो we can go with this website also, और इसके लिए हमें यहाँ पर अपनी वेबसाइट एंटर करनी पड़ेगी। मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ से हम लोग कर देते हैं सिंपली न्यू नेक्स्ट, और उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर thanks people will come here after they click your ad, जैसा मैंने बताया था। तो यहाँ पर आप देख सकते हो how it will actually look on mobile, right, and how it will actually look on desktop, ठीक है। तो ये हमें यहाँ पर दिख रहा है, इट्स ओके फाइन। तो यहाँ पर जो Google My Business से कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन कलेक्ट हुई वो हमें यहाँ पर दिख रही है। अब हम लोग कर लेते हैं यहाँ से नेक्स्ट, और नेक्स्ट करने के बाद ये हमसे और भी ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट सेटिंग्स हैं कैंपेन्स और एड्स से रिलेटेड वो पूछेगा। तो यहाँ पर हमारे लिए ऑप्शन है कि हम एड्स अपना क्रिएट कर सकते हैं। तो आप देख सकते हो वेब डेवलपमेंट जोधपुर, ये कुछ ऑटोमेटिकली यहाँ पर ऐड क्रिएट करके हमें दे रहा है। कहाँ से, जो हमारे Google My Business के अंदर इन्फॉर्मेशन है उसके बेसिस पे।
We can design your website और web development in Jodhpur, right. यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस हैं, ठीक है। Get your website started today, बहुत सारे ऑप्शंस हैं हमारे पास, तो हम इनको सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर हमें लगता है हमें कुछ चेंज करना है तो वो भी हम कर सकते हैं। It's totally up to us. यहाँ पर हमारे पास डिस्क्रिप्शन है और यहाँ पर आप देखो ये कॉल बिजनेस का बटन है और ये गेट डायरेक्शन है। तो ये दोनों जो एलिमेंट्स आप यहाँ पर देख रहे हो ये एक्चुअली आ कहाँ से रहे हैं, ये आ रहे हैं बेसिकली हमारी जो Google My Business की इंफॉर्मेशन है वहीं से ये आ रहे हैं। तो मैं चाहूँ तो यहाँ से जो लोकेशन है उसको मैं रिमूव कर सकता हूँ, फ़ोन नंबर्स वगैरह अगर मैं चाहूँ तो इसको मैं यहाँ से चेंज कर दूँ। फॉर नाउ मैं यहाँ पर लोकेशन ऑन रखता हूँ और उसके बाद हमें नेक्स्ट पे आ जाना है। तो यहाँ से हम लोगों ने अपना ऐड क्रिएट कर लिया। अब जो कैंपेन से रिलेटेड दूसरी सेटिंग्स होती हैं उनका भी हमें यहाँ ऑप्शन मिलता है। मतलब सबसे पहले तो हमें कीवर्ड्स देखना है जिनके ऊपर हम अपने ऐड को शो कराना चाहते हैं। तो लेट्स से हम पीपीसी एडवर्टाइजिंग जो है उसको सेलेक्ट कर लेते हैं। वैसे यहाँ पर वेब साइट डिज़ाइनिंग से रिलेटेड जो हमारी कैटेगरी है वो है, तो we will select web designer, software company भी थी यहाँ पर, ठीक है। तो सॉफ्टवेयर कंपनी भी हम सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से हमें अपने कीवर्ड्स थीम सेलेक्ट करने हैं। अगर हम किसी दूसरी लैंग्वेज में एडवर्टाइज करना चाहते हैं then that is also an option for us. उसके लिए हमें यहाँ से चेंज करना पड़ेगा। फिलहाल के लिए मैं यहाँ पर कर देता हूँ गाइज नेक्स्ट। और नेक्स्ट करने के बाद आप कहाँ पर एडवर्टाइज करना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़। देखो जब आप लोकल बिजनेस के लिए एड्स रन कर रहे होते हैं तो आपकी प्रायोरिटी होती है कि आपका जहाँ पर बिजनेस है उसी के अराउंड आप एडवर्टाइज करें। कई बार जो आ, आपका रेडियस है वो थोड़ा बड़ा हो जाता है और बड़ा होकर सिटी लेवल तक पहुंच जाता है या मल्टीपल सिटीज़ तक पहुंच जाता है। तो ये आपके पास ऑप्शंस होते हैं। तो यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं जैसे एडवर्टाइज नियर एंड एड्रेस, जो हमारा एड्रेस सेलेक्ट है, राइट, इसके अराउंड अगर हमें एडवर्टाइज करना है फॉर सम एरिया तो उसका ऑप्शन है 25 किलोमीटर का रेडियस अगर हम ले लेंगे तो it will cover in the entire city, entire Jodhpur city. तो फॉर नाउ मैं यहाँ पर मान लेता हूँ 5 किलोमीटर का रेडियस, ठीक है, मिनिमम जो हमें यहाँ पर दिख रहा है 5 किलोमीटर का रेडियस हम यहाँ पर सेलेक्ट सक, कर सकते हैं एक स्पेसिफिक एरिया के अराउंड। और अगर हमें एरिया वाइज इस टाइप से रेडियस बना के या किसी एक स्पेसिफिक एड्रेस के अराउंड अगर हमें नहीं करना है तो फिर गाइज हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर हमारे पास जिप कोड है, राइट, और सिटीज़ हैं या रीजन्स हैं वो हम एंटर कर सकते हैं। तो if we enter some zip code, देखो यहाँ पर जिप कोड है 226024, उत्तर प्रदेश का है ये 342001, ये आ, ये जो स्पेसिफिक जिप कोड है ये राजस्थान का है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि हम अलग-अलग जिप कोड सिटीज़ यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। बट मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि अगर आपका लोकल बिजनेस है और आपकी पहले जो प्रायोरिटी वो ये है कि आपके अराउंड जो आ, आपके प्रोस्पेक्ट्स हैं या जो आपके क्लाइंट्स बन सकते हैं, आपसे सर्विस प्रोडक्ट्स कुछ भी आपसे ले सकते हैं जो भी आप ऑफर करते हो, तो पहले आप उनको कैटर करो। इट्स, तो उसके लिए हमारे हमें एडवर्टाइज नियर एंड एड्रेस हम कर सकते हैं, ये हमारे लिए ज़्यादा बेनिफिशियल होगा रादर हम जो ये हमारी सिटी लेवल है या हमारी जो जिप के अराउंड हम करते हैं वो हम करें, राइट।
इसके बाद हमें सिंपली करना है नेक्स्ट। तो एक बार के लिए यहाँ से रिमूव हो गया है इसलिए नेक्स्ट नहीं हुआ, तो मैं वापस कर देता हूँ यहाँ पर, ठीक है। इसको सेलेक्ट करके we will be doing next और नेक्स्ट के बाद यहाँ पर हमसे ये बजट के बारे में पूछेगा, तो कुछ रिकमेंडेशंस हमें देगा यहाँ पर, ठीक है। तो जब हम लोग जाएंगे सेलेक्ट एंड बजट ऑप्शन तो ये हमें कुछ रिकमेंडेशंस प्रोवाइड करता है। एंटर योर ओन बजट के ऊपर अगर हम जाएंगे तो यहाँ पर हम कुछ यहाँ पर एस्टिमेट्स देख सकते हैं। हम इनके ऊपर टोटल रिलाई नहीं कर सकते हैं, बट हमें यहाँ एस्टिमेशंस दिखाता है और हमारे जो कॉम्पिटिटर के बजट्स हैं वो भी हमें दिखाता है। इसके बाद हमें यहाँ से नेक्स्ट करना है और नेक्स्ट करने के बाद हमारे पास यहाँ रिव्यू करने का ऑप्शन आ जाएगा। सिंपली हम रिव्यू कर सकते हैं, वही चीज़ें हैं जो हम लोगों ने करी थी, और उसके बाद हम नेक्स्ट कर सकते हैं। यहाँ पर वो हमें पेमेंट्स वाले ऑप्शन हमारे लिए ओपन करके दे देगा, तो हम यहाँ से अपने पेमेंट्स, बिजनेस नेम और ये सारी चीज़ें करके हम सबमिट कर सकते हैं और अपने कैंपेन को लाइव कर सकते हैं। तो गाइस Google My Business के थ्रू भी हम कैंपेन्स क्रिएट कर सकते हैं। ये जो कैंपेन्स होते हैं these are basically smart campaigns, right guys. तो इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.